अभी जो मोदी सरकार ने जो तीन कानून रद्द करने की घोषणा की है, उसके उसकी जो जीत है वो सेलिब्रेट करने के लिए एक तरीके से इतनी बड़ी तादाद में लोग आज़ाद मैदान में पहुंचे हैं और ये लोगों का उत्साह ये दिखाता है कि बिल्कुल दिल्ली की जो आ, आ, Kisan Andolan है उसकी जो जनता है उनको ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रेरणा और उत्साह से भर दें।
शेतकरी जर टिकला तरच देश टिकणार आहे. शेतकऱ्याने जर शेतकऱ्याला भाव मिळाला नाही शेतीला तर तो शेती आता बरीचशी आमच्या खेड्यांकडे काही लोक शेती करतच नाही आहेत. याचं कारण शेतीमध्ये पीक जे मिळतं आणि त्याला जो भाव मिळतो तो खूपच कमी आहे, खूपच कमी आहे. आणि म्हणजे शेती करताना त्याला जो खर्च होतो शेतकऱ्याला तो खर्च त्याच्या त्या शेतीमधून मिळतच नाही, अगदी फिफ्टी पर्सेंटही मिळत नाही आणि त्यामुळे शेतकरी शेती करत नाही आहे.
हम जो देख रहे हैं दो हज़ार चौदह से दो हज़ार इक्कीस तक जब भी भारत देश के प्रधानमंत्री अपना मुंह खोलते हैं वो खाली झूठ बोलने के लिए खोलते हैं, उसके अलावा वो मुंह नहीं खोलते। ये ऐसे प्रधानमंत्री हैं कि इस प्रधानमंत्री पे एक सौ चालीस कोटी जनता का जो भरोसा था, जो एक सौ चालीस करोड़ जनता को जो भूख लगती है, जिसको अन्न चाहिए, वो अन्न पे इन्होंने डल्ला मारा है और जनता का इस पर से विश्वास उठ गया है। हम ये कहना चाहते हैं कि आज तक Narendra Modi ने दो हज़ार चौदह में जब सत्ता में आने से पहला अच्छे दिन हो गए, सबका साथ सबका विश्वास, डिजिटल इंडिया और भी कुछ ऐसे बातें की है। जैसे दो हज़ार पंद्रह में सत्ता में थे तो दो भूमि अध्यादेश लाए, अभी दो हज़ार पाँच जून दो हज़ार बीस को एक फिर से भूमि अधिग्रहण जो एक, एक काला तीन काले कानून लेकर आए, उसी दिन चार श्रम विरोधी काले कानून लेके आए, दो हज़ार बीस का बिजली का इलेक्ट्रिसिटी का काला कानून लेकर आए। तो ये सब जनता विरोधी जो सरकार नीतियाँ लेकर आई और एक कॉर्पोरेट धार्जिनी है, तो इनके जो दोस्त है इस देश के अंदर जो कॉर्पोरेट सेक्टर है, अदानी अंबानी, इनके लिए ये लोग काम कर रहे हैं, भारत देश जनता के लिए काम नहीं कर रहे। ये सात साल के अंदर दिखाई दिया, इसके लिए जनता का इन पर से भरोसा उठ गया है।
किसान जब बोला जाता है तब पुरुष का ही चेहरा सामने आता है, लेकिन महिला किसान भी है और किसानी में बराबरी का हिस्सा महिलाओं का है। और महाराष्ट्र की भूमि में ये हमेशा इस बात को आगे लाया गया है और भली भांति लोग जानते हैं कि महिलाओं को पीछे रखकर ना आंदोलन आगे बढ़ेगा ना कोई व्यवस्था आगे बढ़ेगी। यहाँ जो परंपरा है महाराष्ट्र में, सावित्रीबाई फुले को लेकर महात्मा जी को फुले की परंपरा, इन सब में महिलाओं का योगदान रहा है। और आज इस आंदोलन में ही नहीं, हर किसी आंदोलन में हमेशा महिलाओं का हिस्सा बहुत रहता है। और महाराष्ट्र की एक महिला साथी दिल्ली की सीमा पर जाके वहीं शहीद हुई और उसको अभिवादन करने के लिए भी बड़ी संख्या में आज महिलाएं यहाँ मजबूत है।
आपने जैसे बोला कि ये पूरा फाइनेंशियल कैपिटल है और ये एक आंदोलन की जो बड़ी जीत हुई एक साल के बाद, उसके बाद तुरंत हमने आज ये खास रखा है महापंचायत मुंबई में, यानी यहाँ के सब फाइनेंशियल बैरन को एक पता चले कि मुंबई में हजारों की तादाद में किसान और मजदूर और हमारे खेत मजदूर पूरी तरीके से इस आंदोलन के साथ में है, ये उनको पता चले और उनके मास्टर को भी पता चले या दलाल को भी पता चले जो मोदी सरकार है।
मोदी जी क्या, मोदी जी नहीं फंसाया, ये जो देश का देशद्रोही जो जो अदानी अंबानी है उनका जैसा लोगों के लिए मोदी जी दलाल बन के दिल्ली में बैठे। मोदी जी खुद देश नहीं चला रहे, अदानी अंबानी देश चला रहे। अदानी अंबानी के लिए दलाली कर रहे मोदी जी।
ये छोटे किसानों की भी लड़ाई है और जहाँ ये मार्केटिंग कमिटीज़ है वहाँ पे ना सिर्फ बड़े किसान जाते हैं, छोटे किसान भी जो भी उन, उन उनकी पूंजी की ज़रूरत होती है उसके लिए उनको जाना पड़ता है। और कोई भी इसी को प्राथमिकता देगा कि निजी व्यापारी या साहूकार हो उसके पास जा जाके बेचने से कृषि उत्पन्न बाजार समिति यानी मार्केटिंग कमेटी के पास जाके बेचे। हमारे इलाके का ही ये अनुभव है कि जहाँ केंद्र खुले हैं कृषि उत्पन्न बाजार समिति के, वहाँ लोग हमेशा उसी को प्राथमिकता देते हैं क्योंकि वहाँ पे अच्छा दाम मिलेगा। तो ये छोटे किसानों की भी लड़ाई है, खेत मजदूरों की भी है, क्योंकि इसका सीधा संबंध है राशन व्यवस्था से। सरकार जब निकल जाएगी मार्केट से तब इस राशन व्यवस्था पर असर होने वाला है और पूरे देश की भूख मिटाने के लिए खाद्य सुरक्षा, भोजन सुरक्षा के लिए जो कानून बना है वो इस कृषि व्यवस्था के साथ जुड़ा है। तो ये खेल खेला जा रहा है कृषि व्यवस्था से और इस पूरी राशन व्यवस्था से भी, और ये लोग जानते हैं, इसीलिए यहाँ छोटे खेत मजदूर के छोटे किसान भी हैं क्योंकि वो खेती पर भी निर्भर है और राशन व्यवस्था पर भी।
लखीमपुर खीरी के हमारे जो शहीद हुए उनकी यात्रा हमने सत्ताईस अक्टूबर को पुणे में फुलेवाड़ा से शुरू की। पूरे एक महीने तक महाराष्ट्र के हर कोने-कोने में तीस इकतीस जिले में वो घूमी, हजारों लोगों ने उसका स्वागत किया और कल हमने उसका मुंबई में यहाँ पर अलग-अलग जगह में हम लेके आज उसका समापन ये किसान मजदूर महापंचायत से हम कर रहे हैं। हमारे नज़रिया से ये आंदोलन पूरा नहीं हुआ, मोदी को झुकना पड़ा, मोदी सरकार को झुकना पड़ा, तीन कानून वापस लेने पड़े, कृषि कानून, आ, ये बहुत बड़ी जीत है पूरे भारत के किसानों की और मजदूरों की और पूरी जनता की। लेकिन कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल अभी भी बाकी है। उसके अंदर M S P वाला कानून हमारे किसानों को ले, ले करना चाहिए। ये बहुत ही बुनियादी मांग है पूरे देश के किसानों की और अर्थात महाराष्ट्र के किसानों की भी। उसके बाद ये जो बिजली बिल है, जिसकी वजह से आज बहुत बड़े पैमाने पर न सिर्फ किसानों का लेकिन जनता की बिजली के दर और उनके बिल ज़बरदस्त बढ़ेंगे, आ, इसको वापस लेना चाहिए। लखीमपुर खीरी का आ, ये जो हत्यारा है अजय मिश्रा टेनी, उसको मंत्रिमंडल से बर्खास्त करके उसको गिरफ्तार करना चाहिए खून के और षड्यंत्र के आरोप पर। उसके साथ में हमारे ये मजदूरों की भी पंचायत है, इसलिए ये चार जो लेबर कोड है उनको भी वापस लेना चाहिए। पूरे देश को बेच डालने का ये जो मोदी और शाह सरकार का रवैया है और इसको बंद कराना चाहिए। निजीकरण का जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो एक बात है। डीजल, पेट्रोल और गैस के दाम आधे करने चाहिए, क्योंकि यही लोग टैक्स में से इतना सब खाते हैं, तो ये सब करना चाहिए। ये हमारी मांग अभी भी बाकी है, इसके लिए संघर्ष जारी रहेगा।
तो मुझे वो जो मैं अपने मुंह से बात।